Welcome to my channel friends और आज आपके बहुत सारे डिमांड के बाद मैं आपका favourite gold A P fifty five board लेके आया हूँ। ये एक बहुत पॉपुलर बोर्ड है, जैसा कि आप जानते हैं। ज़्यादा कुछ इसके बारे में आपको बताना नहीं है। मैं दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से बॉक्स में आता है। एक रिमोट मिल जाता है, ये बैटरी मिल जाती है, बैटरी मैंने इसके अंदर लगा दी है और ये हमारा मेन बोर्ड मिल जाता है और कुछ वायर कनेक्टर्स मिल जाते हैं। इस शेप और साइज़ का ब्लूटूथ पैनल मार्केट में बहुत ही चलता है। जैसे कि एक ब्लूटूथ पैनल है, आप देख रहे हैं, लेकिन इसमें कोई एम्पलीफायर नहीं है, एक प्री एम्प के तौर पे काम करता है। लेकिन ये बोर्ड जो लॉन्च किया गया है, इसमें ऑडियो एम्पलीफायर भी इंटीग्रेट कर दिया गया है। तो काम थोड़ा हमारे लिए आसान हो गया है, क्योंकि हम ये पैनल खरीदते हैं, फिर इसके बाद एम्पलीफायर खरीदते हैं, उसको कनेक्ट करते हैं, बीच में पोटेंशियोमीटर वगैरह लगाते हैं, बहुत सारा काम हमको करना पड़ता है। लेकिन इस बोर्ड को अगर आपने खरीद लिया तो आपकी बहुत सारी मेहनत बच जाती है, बिकॉज इसमें single T P A three double one six D two लगा हुआ है, तो फिफ्टी प्लस फिफ्टी वाट देगा चार ओम के लोड पर अगर आप ट्वेंटी फोर वोल्ट की सप्लाई देते हैं। एट ओम पर ट्वेंटी फाइव वाट की पावर आउटपुट देगा लेफ्ट और राइट चैनल पर। इस तरह के बोर्ड से अगर कंपैरिजन किया जाए तो बिल्ड क्वालिटी इनकी भी ठीक ठाक होती है, लेकिन ये बहुत जेनेरिक हो चुके हैं। आ, कुछ खास इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा। बहुत सारे वर्जन वैसे इसके भी आते हैं। अगर दोनों ब्लूटूथ पैनल्स को साइड बाय साइड कंपेयर किया जाए तो इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, इससे फिनिशिंग भी अच्छी है और जो बोर्ड वगैरह है उस पर काफ़ी अच्छे ढंग से कंपोनेंट लगे हुए हैं। और बटन की क्वालिटी भी देखी जाए तो नॉर्मल जो पैनल है उससे अच्छे बटन दिए हुए हैं। कोई भी डिवाइस जिसमें पहले से आपने ये पैनल लगा रखा है और अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं तो इस पैनल को तुरंत आप निकाल कर उसकी जगह पर लगा सकते हैं। इस पैनल को दिखाने का मेरा मेन मकसद ये है कि अगर कोई भी एक छोटा Bluetooth speaker वगैरह आप बनाना चाहें या Boombox टाइप का बनाना चाहें तो ये ऑल इन वन सॉल्यूशन है आपके लिए। कुल मिला के बहुत अच्छा इनोवेशन इन्होंने किया है। पहले इस टाइप के ब्लूटूथ पैनल में एम्पलीफायर लगाए गए थे, लेकिन वो थोड़े कम पावर के थे, लेकिन इस बार इन्होंने एनफ पावरफुल एम्पलीफायर इसमें लगा दिया है। इस कंडीशन में इसको अगर आप सुटेबल सप्लाई देते हैं तो एक बहुत अच्छा Bluetooth speaker बहुत ही कम दाम में आप बना सकते हैं। और सिंस इसमें सारी चीज़ें इंटीग्रेटेड हैं तो कोई भी वायर वगैरह लगाने का झंझट नहीं है। टीपीए सीरीज़ की आईसी के बारे में आप जानते ही हैं, काफ़ी अच्छी उनकी ऑडियो क्वालिटी होती है। मेन एम्पलीफायर आईसी इस हीट सिंक के नीचे लगी हुई है और हीट सिंक को बिकॉज इन्होंने ग्लू से फिक्स कर दिया है, यहाँ से आप देख सकते हैं। गर्म करके इसको निकाला जा सकता है और सारी मार्किंग यहाँ पर दी गई है। राइट स्पीकर का प्लस और माइनस, लेफ्ट स्पीकर का प्लस और माइनस, और यहाँ पर डीसी एट से ट्वेंटी फोर वोल्ट देना है आपको। इस बार इन्होंने एक बहुत अच्छा काम किया है, जो कनेक्टर है इनकी क्वालिटी बढ़ा दी गई है। काफ़ी अच्छे टाइप का कनेक्टर है। यहाँ पर इन कनेक्टर्स में सपोर्ट लगा होता है तो बार बार निकालने लगाने से भी ये कनेक्टर आपका लूज नहीं होने वाला है। मेरी थिंकिंग ये है कि इस पैनल की डिज़ाइनिंग थोड़ी अलग होती तो अच्छा होता। इसी साइज़ में पैनल को रख सकते थे, लेकिन ये डिज़ाइनिंग वगैरह थोड़ा अलग करते तो अच्छा होता। अब यहाँ ये Bluetooth speaker ये सब तमाम चीज़ें लिखी हैं, तो अगर आपको यूज़ करना है तो इसको निकाल कर स्प्रे पेंट कर सकते हैं, बहुत आराम से यहाँ पर निकल जाता है। तो बिकॉज यहाँ पे बटन्स में मार्किंग बनी हुई है तो इन सब मार्किंग वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है, इससे भद्दा लगता है देखने में।
बिल्कुल ब्लैक होता तो ज़्यादा अच्छा लगता। लेकिन मैन्युफैक्चरर्स को इसी फॉर्म फैक्टर में दूसरे टाइप के पैनल निकालने चाहिए, दूसरी टाइप की एलसीडी इसमें देनी चाहिए। अब अगर कंपोनेंट क्वालिटी की बात की जाए तो सारी चीज़ें इस बोर्ड पे मुझे काफ़ी अच्छी दिख रही हैं। ये आपकी ब्लूटूथ डिकोडर आईसी है और ये एसएमडी टाइप के कैपेसिटर हैं, ये रेगुलेटर है, बाकी सारे एसएमडी कंपोनेंट हैं। तो बोर्ड की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। कुछ चीज़ें कम हैं, जैसे ये आपका फिल्टर कैपेसिटर थोड़ा कम है, ये अगर ज़्यादा वैल्यू का होता तो ज़्यादा अच्छा होता, तो इनको आप अपग्रेड कर सकते हैं चाहे तो। और ये इंडक्टर कॉइल्स जो हैं ये भी काफ़ी छोटी हैं, तो मुझे लगता है कि इससे अगर आप 20-25 वाट तक का स्पीकर चलाएं तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस ये करेगा। 50 वाट तो लिखा गया है, लेकिन 50 वाट चलाना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है इसके साथ। एम्पलीफायर सेक्शन में कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि क्लास डी के अकॉर्डिंग एनफ हीट सिंक लगाई गई है, तो जो भी गर्मी वगैरह होगी हीट सिंक ये संभाल लेगा। मेरे ख्याल से इससे तीन इंच से लेके आपका छः इंच आठ इंच तक का भी स्पीकर चला सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से फाइव इंच तक के स्पीकर के लिए काफ़ी सुटेबल रहेगा अगर इसको 18-19 वोल्ट की सप्लाई दी जाए। एक बहुत ही ज़रूरी इन्फॉर्मेशन इस बोर्ड के बारे में आपको मैं दूंगा, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। आइए चलिए इसको प्रिपेयर करते हैं वर्किंग के लिए। तो बहुत ही सिंपल है, कुछ करना नहीं है। इसको मैं चलाऊंगा बैटरी से फ़िलहाल में। तो एक काम चलाऊ सिस्टम मैंने तैयार कर दिया है। ये मेरे पास टीवी के स्पीकर हैं, क्योंकि इसमें ट्वीटर्स भी लगे हुए हैं, इसलिए इसके साथ ही मैं इसको टेस्ट करूंगा ताकि इसकी क्वालिटी का पता हमें अच्छे तरीके से लग सके। इसमें ध्यान से आप देख के लगाइएगा, क्योंकि सारे कनेक्टर एक तरीके के हैं, तो आप स्पीकर की जगह पावर भी गलती से लगा सकते हैं। ये मैंने कुछ इस तरीके से लगा दिया।
Bluetooth mode.
बहुत ही सिंपल कॉन्फ़िगरेशन है, इससे सिंपल कुछ हो नहीं सकता है। रिमोट से ऑन ऑफ करके देखते हैं
Power off.
और ऑन करते हैं।
Bluetooth mode.
अभी फ़िलहाल मैं सबसे पहले मैं एफएम चला के आपको सुनाता हूँ। और ये एफएम का एंटीना है, लेकिन मैंने देखा है कि इतने एंटीने से आ, सिग्नल नहीं पकड़ रहा था या सिग्नल पकड़ने में डिफ़िकल्टी हो रही थी, तो इसके साथ मैंने एक वायर अटैच कर दिया है जो कि एंटीने का काम करेगा।
Now get Shell Diesel at market price. Plus Shell Fuels now lasts up to 15
ये नेक्स्ट हो गया।
Let me tell you a secret. You can have the same experience here in Bangalore. Let's visit Rumi, the authentic Awadhi restaurant at 12th Main in
और अब मैं मोड चेंज करता हूँ इसका।
Bluetooth mode.
ये देखिए G D eighty two M के नाम से ये आ जाता है, तो इसको मैं कनेक्ट करता हूँ, पेयर कर दीजिए।
Connected.
आप देख ही रहे हैं एस बी सी कोडेक को ये सपोर्ट करता है। नॉर्मली इस टाइप के पैनल बोर्ड्स में एस बी सी ऑडियो ही आता है, कोई भी नॉइज़ नहीं है, बहुत अच्छी ऑडियो आ रही है जैसा कि आप देख रहे हैं।
Lions roaring in the morning sun, Searching for a longer day. People feeling like the light has just come.
सिर्फ फोर पे ही काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम है,
We must never stop the way. Yeah.
काफ़ी लाउड है,
Birds jumping and I hear my name.
काफ़ी लाउड है,
Got speeding to life. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah.
काफ़ी क्लीन ऑडियो है। मैं कुछ दूसरा सैंपल आपको चला के सुनाता हूँ। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इस बोर्ड की और काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री मुझे लग रहा है प्राइस पॉइंट के हिसाब से। लेकिन एक बहुत ज़रूरी चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब भी आप इसे बैटरी के साथ चलाएं तो एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि ये कुछ स्टैंड बाई करंट लेता है। जब हम इसको स्विच ऑफ करते हैं उस कंडीशन में भी कुछ करंट ये लेता रहता है, बहुत ज़्यादा नहीं लेता है। तो अगर आप इसे Bluetooth speaker में यूज़ कर रहे हैं तो इसके साथ एक स्विच लगाना आपको ज़रूरी हो जाता है जो कि बैटरी के कनेक्शन को कट कर दे। अगर आप नहीं भी लगाते हैं और डेली उस स्पीकर को यूज़ करते हैं या दो चार दिनों में भी यूज़ करते हैं तो उतनी बैटरी ये नहीं खाता है, 15 मिली एम्पियर के करीब में खाता है, लेकिन कुछ ना कुछ स्टैंड बाई करंट ये ज़रूर लेता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, अदरवाइज़ अगर आप इसे Bluetooth speaker में यूज़ करेंगे और रिमोट से ऑफ करके बहुत दिनों तक आप छोड़ देंगे तो आपकी बैटरी ड्रेन हो जाएगी। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर ये मैंने बैटरी लगा रखी है, तो ये बैटरी की वोल्टेज मैं आपको दिखा देता हूँ। ये 11.55 वोल्ट हो गया है, काफ़ी देर से मैं चला रहा हूँ। अभी हम इसका करंट चेक करते हैं, तो इसको मैं मिली एम्पियर में लगा देता हूँ, मीटर को 200 मिली एम्पियर पे लगा देता हूँ। तो इस कंडीशन में आप देखिए ये स्टैंड बाई में 55 मिली एम्पियर की करंट खा रहा है, और अगर इसमें इसे ऑफ कर देता हूँ,
Power off.
Off हो गया ये, तभी ये 15 मिली एम्पियर की करंट खा रहा है। तो उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कि आपकी बैटरी कितने मिली एम्पियर की है और स्टैंड बाई में कितने दिन तक वो चलेगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। आप डायरेक्ट भी इस पैनल को लगा सकते हैं, लेकिन बैटरी और बोर्ड के बीच में अगर आप एक पावर ऑन ऑफ स्विच लगा दें डीसी का तो ज़्यादा बेटर मेरे ख्याल से होगा। फिर मैं इसे आपको ऑन करके दिखाता हूँ।
Bluetooth.
Mode.
तो नॉर्मल स्टैंड बाई करंट इसकी लगभग 65 मिली एम्पियर के करीब में है 12 वोल्ट की सप्लाई पर। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है इसमें। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही सेटिस्फैक्ट्री मेरे को बोर्ड लगा जितनी इसकी प्राइस पॉइंट है। बहुत सारे सेलर्स इसको बेच रहे हैं, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, इंकोशन, हर जगह ये बिकता है, लोकल मार्केट में भी बिकता होगा। और आपके यहाँ लोकल मार्केट में कितने का अवेलेबल है ये कमेंट में आप बता भी सकते हैं। मैंने लगभग इसे 600 के करीब में ऑनलाइन लिया है। और फिर से कहूँगा दोस्तों, बहुत ही अच्छा बोर्ड है, कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है। इसको आप लीजिए और आराम से Bluetooth speaker बनाकर एंजॉय कीजिए। Bluetooth speaker जो लोग बनाते थे उनके लिए बहुत ही अच्छा बोर्ड ये आ गया है। Bluetooth speaker बनाने के लिए अलग अलग हम पहले मॉड्यूल यूज़ करते थे। वैसे अभी भी आपको BMS, battery charging module वगैरह यूज़ करना पड़ेगा, लेकिन कम से कम आपका ब्लूटूथ और एम्पलीफायर इंटीग्रेटेड हो गया है। उस नज़रिए से बहुत ही अच्छा बोर्ड है और T P A three double one six D two I C लगी है, तो ऑडियो क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और प्राइस पॉइंट भी काफ़ी अच्छा है। तो मैं कोई इसमें कमी नहीं देखता हूँ फ्रेंड्स, ठीक ठाक ये बोर्ड है, बहुत हाई फाई मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन जैसा प्राइस के अकॉर्डिंग हम खोजते हैं उस तरीके का बोर्ड है। काफ़ी अच्छी बेस ट्रेबल इसमें से आती है, ऑडियो की क्लैरिटी काफ़ी अच्छी है, कोई भी नॉइज़, किसी भी तरीके की नॉइज़ इस बोर्ड में नहीं है। थोड़ा सा सुधार इसमें हो सकता था पावर सप्लाई में, अगर ये कैपेसिटर बड़े लगा देते। उसके अलावा जो ऑन ऑफ का प्रोविज़न है, ये अगर इन्होंने मॉसफेट के थ्रू दिया होता, ये ऑफ करने से पूरा का पूरा ही ऑफ हो जाता, बस एक दो मिली एम्पियर की करंट लेता ये। लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छा बोर्ड है। इसके कई सारे बाइंग लिंक मैंने अपने वीडियो के नीचे दिए हैं, आप अपने लोकल मार्केट से भी खरीद सकते हैं और जहाँ से भी अच्छा मिले ऑनलाइन आप खरीद सकते हैं। तो आप इसे यूज़ कीजिए और बताइए, और जो लोग काफ़ी दिन से यूज़ कर रहे हैं वो भी कमेंट कर सकते हैं कि इसकी लाइफ को लेके कोई इश्यू तो नहीं आया है या बोर्ड में कोई और शिकायत तो नहीं है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी के साथ अगले वीडियो तक के लिए okay, tata and bye friends.